दोसकार आपको बहुत बहुत स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ अविशेक्ति बारी ख़वर की शिरुबात करते हैं और बड़ी ख़वर से देहरा दून से बड़ी ख़वर आ रही है CM धामी पहुचे हैं नीमबू वाला सांसकरती केंद्रे 996 अभ्यार्तियों को न्युक्ति पत्र का वितरन कर रहे हैं वन विभाग और तकनीकी सिख्षा में सहायक लेखाकारों को न्युक्ति पत्र सीम धामी दे रहे हैं तो आपको बता दे कि वन अरक्षी में चैनित अभ्यार्तियों को भी न्युक्ति पत्र दिया जा रहा है वन मंत्री सुबोध उन्याल ECC of अनूप मलिक समेत तमाम अधिकारी मौजूद है बड़ी खबार आपको दिखा रहें वन भाग तक्निकी सक्षा में साहयक लेखा कारों को वन आरक्षी में चैनीत अभ्यातियों को न्युक्ति पत्र दिया जा रहा है कारीकर में सुबोध उन्याल वन मंत्री पहुँचे हुए इसके साथी सीम ढमी भी नेबु वाला संसक्रतिक केंद्र पहुचे हुए है जहां नौसोद चानलवे अभ्यातियों को न्युक्ति पत्र दे रहे है तो देरा दून से आपको बड़ी खवर दिखा रहे थे कारिक्रम में सीम धामे पहुँच चुके हैं तस्वीर भी आप तक दिखा रहे हैं आपको वता दे कि नियुक्ती पत्र का वितरन का कारिक्रम है जहां 996 अव्यर्थी को नियुक्ती पत्र का वितरन होगा और वन विभाग और तक्निकी सिक्षा में सहायक लेखा कारू को निप्ती पत्र दिया जा रहा है वन अरक्षि में चैनित अभ्यर्थियों को भी निप्ती पत्र दिया जा रहा है इस कारिक्रम में मुख्मंत्री पुष्कर सिंग्धामी के साथ वनमंत्री सुबो दुनियाल ECCC of अनूप मलिक समेत तमाम अधिकारी मौजूद है और जुथे this . 9 микiniz Along में अभ्यर्थिों को निवी पत्र कए वितरंगास कारी पूसर रहा है मंविखे तक्निकी सिक्षा में सहाथ लेखाकारों को निवी पत्र दिया जा रहा है बनारक्षी में चैनेत अभ्यार्थियों को भी निवी पत्र दिया जा रहा है सियम, धामी और वनमंत्री सुबोध उनियाल के दौरा सुनिल राज हमारे समवादाता जुड़ चुके हैं सुनिल राज बड़ा कारिक्रम है नोसो चानने अभ्यर्थियों को निफ्टी पत्र सियम के दौरा दिया जा रहा है नोसो चानने अभ्यर्थियों को निफ्टी पत्र बांट रहे हैं इस पारिक्रम में जो कैज़ेश मंत्रीयों को वदुनियाल यहां पर मौदीथ हैं साथी साथ जो आफ हैं रहां रहां पर गंपर्मुक्तन रख्टक पनुबलिकों यहां पर हैं पर अपनी की शिक्ता में जो पर निफली की शिक्ता में वदूबलिकों और रहा हैं और आलेवली इन काश्रम में इस परहे हैं पर जो फिर आफ्ट कर बातनागों को जो भी सपन अबरतीन जिनका चैन पुटरकर राजय सरकार की नौसी में हुआ है उनको इस तरह के नुक्ती पत्र जोंके मंद्री बुटकर सिम्ना अधानी लगातार दे रहे हैं और आने वोले दिनों में ये दारा भी बड़ता हुआ नज़र आएगा जी चले बहुत बहुत शुक्रिया सुनिल रात वाम जनकारी आपने साजा की तो देरादू में बड़ा कारिक्रम चल रहा है जहां पर नुक्ती पत्रें सिम्न धामी के दुआरा दिया जा रहा है तो कई ये ब्यारती हैं जिनकी संक्यत 996 है जिनको सिम्न के हाथ से आद्निक्ती पत्र में लेगा इसके बाद ये अपने अपने शेत्र में काम करने के लिए तयार हो जाएंगे बन्विभाग तकनिकी सिक्षा में सहाइक लेका कारो और इसके साथ ये वन अरक्षी में चैनित अब व्यर्थियों को नुक्ती पत्र प्रदान किया जा रहा है सीम पुषकर सिंग धामी के द्वारा उत्राखण में लोगसभा चुनाओ की तयारियां जोरों पर है जहां प्रदेश के सीम पुषकर सिंगधामी और बिजेपी प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट समें 250 प्रतने धियों ने दिल्ली में राश्टी परिशत की बैठक में हिस्सा लिया इस बैठक में लोगसभा चुनाओ को लेकर रणनेती तयार की गई तो वहीं आगामी लोगसभा चुनाओ में नए मतदाताओं पर पार्टी का फोकस रहेगा इस पर भाजबा के वरिश्ट नेता रविनर जुगरान ने कहा कि केंडराव राजिस सरकार का फोकस युबाओं के उजल भविश्ट पर रहेगा और अगमी लानिक पर जोर रहेगा उसका जो है कंसेप्ट है उसको लेके उनसे लगातार जो है बातचीत करना अपने कारकरों में लाना यह फोकस है और निश्चित रूप में नया मतदाता जो है वो चुनाओ को एक दिशा देता है लोगस्वचुनाओं से पहले राष्टी राधधानी दिल्ली में भाजपा का दो दिवस्ची राष्टी अदिवेशन हुआ जिसमें उत्राखन बेजेपी के 250 प्रतनेधी शामिल हुए राष्टी परिशत की बैठग में शामिल हुए राज्य मंतरी जोती प्रसाद गैरूला ने जानकारी देते हुए बताया कि आगामी लोगस्वचुनाओं को लेकर रणलीती तयार की गई है तो ही देश भर में लाभार्ती समेलन और लाखो कारकरताओं के माध्यम से 6 करूर युबाओं तक पहुँचने का लक्ष भी रखा गया है प्रतेक लाभार्ती के पास जाकर प्रधान मंत्री की ओर से प्रणाम कहा जाएगा और केंद्री योजनाओं से मिलने वाले लाभ के भाव से लाभार्तियों के बीच जाया जाएगा लाभार्थियों को नमो एप के माद्यम से मिस्कॉल करवाकर प्रधान मंत्री से जोड़ने का काम भी किया जाएगा ये अवियान देश भर में एक मार्च से पांच मार्च तक चलने वाला है और लोक सुबह शेत्रों में कारेकरम आयोजित किये जाएंगे जिसमें राश्टे इस तरके कारेकरता शरकत करेंगे जो सौ दिन हैं उनसब कारियों को पूरा करेगा और आने वाले सौ दिनों में भर्दी जिन्ता पार्टी की जितने भी अभिहान चलने वाले हैं जायो वो देज़भर में चलने वाला लाभारती संपर का विहान हो। इस लाभारती संपर का विहान के माध्यम से, पुरी देज़भर में भारती जिनता पार्टी लाखों कारेकरताओं के माध्यम से, लगवक 6 करोड लाभारतीयों तक पहुँचने का उसने लक्षे लखा है प्रतेग लाभरती पे जाकर उसको प्रदान मंत्री जी की ओर से उसको प्रदान मंत्री जी का साधर प्रणाम कहते हुए उसको प्रदान मंत्री जी की जो उससे मिलने वाले जो उसके लाभ है चलिए आपको सीधे ले चलते हैं राजधानी देहरादून जहां पर कारिक्रम का योचन हो रहा है नियुक्ति पत्र प्रदान कर रहे हैं सूबिक के मुखिया पुशकर सिम्धामी पत्र मिले हैं वो निश्चित रूप से इन चेत्रों में बनों की सुरक्षा के परति जो बहुत ही महत्तपून है अपनी जिम्मेदारी को निभाएंगे और जिनको तकनीकी सिख्षा विभाग में आज ये नियुक्ति मिली है उनसे भी मैं कहना चाहूंगा कि आपके आगे भ हो रहे हैं आज टेक्नोलोजी जिस तरह से आगे बढ़ रही है तमाम नहीं नहीं रिसर्च आ रही हैं नहीं हम संधान हो रहे हैं नहीं नहीं तक्निकियां हमारे सामने आ रही हैं वो कैसे हम करें अंद्राजियों में भी जैसे हमारे यहां के बहुत सारे हमारे ही देश के अंगे राज्जे हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे मॉडल उन्होंने अपने हाँ बनाए हैं, बहुत अच्छे अच्छे मॉडलों को लागू किया है, कैसे हम उनको अपनाएं, कैसे दुसरे राज्जेों में कुछो बेस्ट प्रैक्टिसेज हैं, उनको अपनाएं, अपन भी हमें आज जो नए टेकनिक है नए टेकनोलोजी है उसनए टेकनोलोजी से जोड़ना है ऑननाइं के माद्यम से एप के माध्यम से लोगों की भी सेवा करनी है जनता को भी जोड़ना है कश इसके लिए हम जम達 मीन promise तर पर देखा है न सब जानते हैं 1-9-0-5 के बारे हूँ अरे तो इतनी काम आवाज क्यों आई आप 1-9-0-5 सेवा का अधिकार सेवा देने के लिए लोगों की सुपिधा के लिए बहुत सारी सेवाई हम दे रहे हैं लगातार मैं उसकी समिख्षा कर रहा हूँ आपको देहरादूर से दिखा रहे हैं अगले ख़वर करूख करेंगे आगामी लोग सुपचनाओ को लेकर बिजेपी एक्टे मोड में है और वोटरों को लुभाने के लिए कमर कसना शरू कर दिया है वहें जीत के लिए प्रदेश की पाचो सीटो पर पार्टी में मन्थन का दौर जारी है इस पर कॉंग्रीस ने बिजेपी पर निशाना साधा और कहा कि लोग सुपचनाओ सिर पर है बिजेपी वोटरों को लुभाने के लिए कई हतकंडे अपनाएगी दस सालों से केंडरोंड प्रदेश में बिजेपी सरकार है कॉंग्रीस ने सवाल उठाते हुए कहा कि अब तक कितने लोगों को रोजगार मिला महगाई दर कितनी कम हुई साथी अंकित भंडारी की अब तक न्याय क्यों नहीं मिल पाया है बिजेपी सरकार ने युबाओं और जंता को जो सब ने दिखाये थे वो अभी अधूरे है बिजेपी जंता की आँखों में धूल जोगने का काम कर रही है अब युबाओं को भंडे अपनाने का काम करेगी अब युबाओं को भी जोडने की बात हो रही है मैला कल्यान की भी बात हो रही है लेकिन साथ साल से प्रचन बहुमत की सरकार राजे में बाजबा की है दस साल से प्रचन बहुमत की केंदर में बाजबा की सरकार है ये बताए न कि बेरुजगारों को रुजगार देने के लिए क्या करतम उठाए पुल्टा वे रोजगारों पे लाटी चार्ज करने का आपने काम किया बेटियों की सुरक्षा के लिए आपने क्या करतम उठाए अंकिता बंडारी के परजोनों से पूछे और एकिस बाइस में जिन बेटियों के साथ उत्राखण में रेप हुए है तो कॉंग्रेस पार्टी ने कई मामलों को लेकर सरकार को गेरने की कोशिश किया चाहिए वो अंकिता बंडारी केस का मामला हो या फिर महगाई या फिर रोजगार का अगली ख़बर करूख करेंगे नहरादून में दून पुलिस इलेक्शन मोड में आ गई है जहां जन्पत के सभी हिस्ट्री शीट्रों की गतविद्यों पर निगरानी बढ़ा दी है तो नहीं SSP ने इंक्यामन लापता हिस्ट्री शीट्रों की तलाश के लिए अवियान शुरू करने के निर्देश दिये है लोगसबा चुनाव को लेकर नशा तसकरों पर भी पूलिस की पैनी नजर है इसलेकर अधिकारियों के साथ मासिक अपराद गोश्टी का आयोजन किया गया है और गोश्टी के दौरान पूलिस की तैयारियों का जहाज़ा लिया गया SSP ने सभी धाना प्रभारियों को अपने अपने धाना शेत्रों में संबेदंशील और अती संबेदंशील इस थानों पर चोकस रहने के नर्देश दिये गए लोगस्वच चुनावों के दरान बाहर से आने वाले सुरक्षा बलों के रुकने के लिए इस्थानों को चिन्हित कर समय से सभी बुन्यादी ब्यवस्थाएं सुनिश्चित करने के भी नर्देश दिये गए है लोगस्वच चुनावों को लेकर कॉंग्रीस प्रदेश अध्यक्ष समय तमाम बड़े निताओं के दिल्ली दोरे के ख़वर सुर्खियों में है लहाजा प्रदेश की पांचो सीटों पर प्रत्याशों के मन्थन को लेकर गहनता से विचार विमर्श चल रहा तो हैं चुनावों में पार्टी में तयारियों को लेकर कॉंग्रीस प्रदेश प्रवक्ता शीष पाल सिंग विष्ट ने कहा कि लोग सबाद चुनावों में कॉंग्रेश कोई कूर कसर नहीं छोड़ना चाहती लोगसाब चुनाओं दोजार चुनाओं लेकर कॉंग्रेस तैयारियों में जुट गई तो कॉंग्रेस की महिला राष्टिय अद्यक्ष अलका लांबा 22 फरबरी को एक दिवसी उत्राखन दोरे पर आ रही है महिला कॉंग्रेस की प्रदेश अद्यक्ष जोती रोतेला ने कहा कि कॉंग्रेस मुख्याले में पहुंच कर प्रेसबारता करेंगी इसके बार नारी निया समेलन की तैयारियों को भी पर रखेंगी उन्होंने कहा कि प्रदेश कारकारने की एक महात्रफून बैठग प्रदेश कॉंग्रेस मुख्याले में होगी बैठग में सभी महिला कॉंग्रेस की पताधिकारी शामिल होगी प्राइब करेंगे सबसे पहले प्राइब करेंगे और तीन बजे के असपास हमारी जो परदेश कारे करने की बहने हैं जिलत देश हैं ब्लॉकर देश हैं उनसे अलग से मिलना चाह रही है तो वह एक बैठा के उसका दूश्च्छाम को उनके वापसी है उत्राइब विधान सभा सटर के बाद कांग्रेसी विधायक हाजी फूरकान एहमद ने यूनिफार्म सिबिल कोड को लेकर सरकार पर सवाल खड़े किये हैं उन्होंने कहा कि विपक्ष के विधायकों ने यूसी सी का विरूद किया था और सरकार से ड्राफ्ट पढ़ने के ल तरह से यूनिफार्म सिबिल कोड का विरूद करते हैं उन्होंने कहा कि हम अपने उलेमाओं और धर्म गुरों से इस मुद्धे पर चर्चा कर रहे हैं और अगर उसमें हमारे धर्मे के विरूद कुछ होगा तो हम पूरी तरह से उसका विरूद करेंगे अजितिकी तत्का लिए हैं हम इसका फैदा उठाओं सिर्फ सरकार इस पिल से आने वाने लोग सवाचनों का फैदा उठाना चाहती है और वो क्यूंकि इसमें बहुत कमिया हैं इसकी बहुत गहनता से जाच होने चाहिए और तभी अलागू इसमें से अब दुबारा फिर साती विदायगत सबने इस पर बोला और सबने इसका विरोध क्या हमने इस बस सिवा कलाव सचवाले कर्मियों को मिलेगा और सचवाले आने और जाने तक के सुब धाउपलब कराये जाएगी यह बस सचवाले कर्मचारियों को केदार पूरम स्थियत सचवाले कॉलोनी से रेसीब करेगी इसके बाद शाम को सच्छीवाले के सबी करमचारियों को केदारपूरम सच्छीवाले कॉलोनी में ड्राप भी करेगी इस दौसर पर मुक्षची बाधर रप्रोडी ने सच्छीवाले करमियों को बढ़ाई दी हैं इससे शुरू होने से देरादून की टैफिक समस्या को कम करने में मदद मिलेगी देरादून में कई सुत्री मागो को लेकर सड़कों पर उतरे उपनल करमचारी आज अपना धरना इस्थकित करेंगे उपनल करमचारी संगठन के अद्यवश्व बिनोद गोडियाल ने बताया कि उन्होंने मुख सची से अपनी मागो को लेकर मुलाकात की है पुरे मामले पर पांच सदर से समिती का गठन किया गया जो अपनी रिपोर्ट एक महीने की भीतर देगी साथ ही कहा के ज़्यादातर मागो पर सरकार ने रिटर्न में अपनी सहमती दी है इस पर सीम पुश्कर सिंग्धामी का धन्यबाद भी गयापित किया जाएगा और कल सी सभी उपनल करमचारी अपने अपने कामों पर लोट जाएंगे अब जो लिया कि मैंने के अंदर रिपोर्ट करेगी अपनी और जिसमें मानी मुक्विंद्र जी ने घुशना की कि दस पसेंट वो भी उसमा आ गया है और जिसमें मानी मुक्विंद्र जी का धन्यबाद करने जाएं उत्रगर में भूकानून और मौल निवास को लेकर आंदोलन तेज होता जा रहा है जिसलिकर सरकार के लिए मुश्किले खड़ी कर सकता है नरसल मौल निवास भूकानून समनवे संगर्श शमिती के आवहान पर प्रदेश में जगे जगे सौब इमान रेली कायोजन किया जा रहा जिसे इस्थाने निवासियों के तरफ से समर्थन भी मिल रहा है भूकानून समनवे संगर्श समिती सरकार से प्रदेश के जमीनों की खरीद फरोग तरोगने के लिए हिमासल की तरज पर सशक्त भूकानून लागू करने की माग कर रही है भूमी कानून को समझने वाले लीगल एक्सपर्ट से भी इस दिशा में हम लोग अग्रसर हैं और मुझे लगता है कि समय रहते बहुत शीगर हमको एक सशक्त भूकानून मिलेगा जो की हमारी भूमीों को सहजने, समारने, सरक्षित करने का काम करेगा जब भूमी रहेगी तभी हम रहेंगे, हम रहेंगे हमारी संस्क्रिति रहें जनपग मुख्याले उत्तरकाशी में हर साल तीर्थ यात्रों का जनसेलाब मड़ा है और जिला प्रशासन यात्रों की सुरक्षा के लिए हर संभो प्रयास करता है लेकिन नगरपालिका यात्रा की धज्यां उडाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ता दरसल नगरपालिका को बने हुए 50 साल से जादा का समय हो चुका है अब तक 3 महिला सौंचालियों का निर्माण हुआ लेकिन उन सौंचालियों में अब तक ताले लटके पड़े हैं जिसे ग्रामेड महिलाओं को भारी परिशान हों का सामना करना पड़ता है दरसल जिनके रिष्टेदाश शहर में रहते हैं वो मजबूरी में उनके भारों के शेरन लेती हैं लेकिन जो करेब महिलाएं अपने सरकारी काम के लिए शहर आती हैं तो मजबूरी में प्राइवेट शौचाल ले जाने को मजबूर हैं जिन से मनमाने दामों पर पैसा भी वसूल लाता है और पीम मोदी के सौक्ष भारत अवियान की खुले आम धज्जियां उड़ाए जा रही है जो गाहों से महला है याते हैं उनको इत्ती दिकत हो इत्ती उन्हें आज पास जो बजार्मन के रो रिस्तेदार है उनके घरों में जाना पड़ता है जिनका कोही बोलने वाला नी है उनकी कोई जान पेचानी वो दिन भर घूमते रहते हैं और वो कहां सौक्ष भार यहां पर है जब यात्री लोग आते हैं तो खुद कई बार लोग याते होने मुझ से भी का है कि मैडम यहां पर सोचाले काम होगा तो मैंने उनको यहां पर जो काशी विश्वनादमन इसके नीचे यहां पर सोचाले बना तो वहां पर जो है 5 यह 10 उलपे देके जो है मैईलाओं को पर जाना पड़ता है मेरे नगर पाजिका से अनुरोद निवेदन है कि आप लोगों ने जो हैं सोचाले बना रहें इन पर ताले में लागा के ने फोग दिये जाए बनेवे भी है उसकी देखरिक ने उप कर पा रहे हैं और मैं समझता हूँ वाके में जो है हमारे इस चुटे से बजार में महला टोयलेट की बहुत कमी है और जो बनेवे भी है एक आपका इस वाल नमबर छे में बलकि दू टोयलेट बने एक आज आज मैदर बने वे और यह लेक आजिस्त आप आके जाएंगे तो एक आदर घाट मार्क चे थोड़ा सा पहले है बनावा है उस लेकिन उसमें ताला लटका हूँ है क्यों ताला लटका लटकाया गया यह समझनी बात नहीं आती है यह आप हमारे जो है समय अधिसाज याजिकारी है यह यह सब हुआ है मैं इधर देखा कहीं भी नगरपाले का एरिया में कहीं भी महिला सोचाले नहीं है और इससे खेर महिला सोचाले भी नहीं है और पूरू सोचाले भी नहीं है और जिससे हमें बहुत दिक्कत होती है हमारे जुब्यापारी भाई है हमारे जब यात्रहें चलती है और जो महि कोई और उस वज़े से हमारे जो इदर उत्रकासी में काफी गंदगी हुरी ए। और सोचाले के वज़े से हुआ है क्योंकि यहाँ पर महिलाओं के लिए तो बहुत दूर की बात है। सोचाले की बात करते हैं यहां पर पुरुषों के लिए सोचाले नहीं है आप यहां पर जितनी लावार इस गड़िया खड़ी है यहां पर देखिए कि टेंपो खड़ा आप पीछे देखेगा उसके पीछे सारा जोशाणा पिशाप करने के लिए आता है हमारे घर है लोगों महिलाओं के लिए जो सोचाले बने वी हैं उसमें ताले लगे में इन अगर तालों को मतलब जो खोला जाए और उनके लिए व्योस्ता की जाए तो सब्सक्राइगा महिला चले बुलेटे में फिलाल इतना ही जोड़ेटे हो देखते रहे हैं सुराज एक्स्प्रेस नमस्का थाम की बूसक्ता की जाए जोड़ेश ल celebrity है।